Hello everyone, आज का हमारा टॉपिक है shear force और bending moment diagram. हम एक एग्जांपल को सॉल्व करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि UDL लोडिंग कंडीशन में हम लोगों का shear force और bending moment diagram कैसे बनेगा। तो हम लोग वही यहाँ पे देखेंगे, एक एग्जांपल को लेते हैं। ये एक Simply Supported beam है जिसपे 6 मीटर पे 10 किलो न्यूटन पर मीटर का UDL का लोडिंग लगा हो और हमें इसमें रिएक्शन फोर्स निकाल करके जो है shear force और bending moment diagram हम लोगों को बनाना है। तो shear force और bending moment diagram बनाने के लिए हमें क्या-क्या चाहिए? Shear force diagram बनाने के लिए हमें क्या चाहिए? रिएक्शन फोर्सेस चाहिए। तो हम लोग पहले क्या बनाएंगे? Shear force diagram. तो shear force diagram के लिए देखते हैं हम लोग का ये क्या है, एक, एक कंडीशन दी हुई है। ये क्या है? एक UDL का कंडीशन है और हम लोगों को ये पता है कि UDL का जो भी कंडीशन होता है वो क्या होता है, एक रेक्टेंगुलर लोडिंग भी हम लोग बोलते हैं। UDL is also known as rectangular loading. ठीक है, ये कोई रेक्टेंगुलर लोडिंग है जो कि कितना है, 6 मीटर में दिया हुआ है और कितना है, 10 किलो न्यूटन पर मीटर दिया हुआ है। ठीक है, मतलब इसका टोटल लोड कितना हो जाएगा, टोटल लोड निकाल लेते हैं। टोटल लोड कितना हो जाएगा, 10 इंटू सिक्स, इसका total area is equal to total load. तो टोटल लोड कितना हो जाएगा इसका, सिक्सटी, सिक्सटी किलो न्यूटन। ठीक है, टोटल लोड। अच्छा, हमने क्या निकालना है, रिएक्शन फोर्स। क्या निकालना है, reaction force R A and R B. क्या निकालना है, reaction force R A and R B. Reaction force R A and R B कैसे निकलेगा, इक्वेशन ऑफ स्टैटिक इक्विलिब्रियम से निकलेगा। लेकिन हम लोग यहाँ पे देखते हैं, क्या देखते हैं, यहाँ इस फिगर में देखिए दोनों के दोनों स्ट्रक्चरल और लोडिंग सिमेट्रिकल है। स्ट्रक्चरल और लोडिंग दोनों के दोनों सिमेट्रिकल है। जब दोनों सिमेट्रिकल है इसका मतलब हम लोगों का जो रिएक्शन फोर्स होगा वो आधे आधे में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। क्या होगा, जो रिएक्शन फोर्स होगा वो आधे आधे में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। मतलब ये 60 है, अगर ये 60 है, टोटल लोडिंग 60 है और, और हम लोग का स्ट्रक्चरल और लोडिंग, स्ट्रक्चरल और लोडिंग सिमेट्रिकल है। जब स्ट्रक्चरल और लोडिंग सिमेट्रिकल होंगे तो हम लोग के रिएक्शन फोर्सेस में क्या होगा, आधे आधे में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे। कब, ये Simply Supported beam है तो आधे आधे में लोड डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। ये क्या है, 60 किलो न्यूटन, मतलब इधर आधा 30 किलो न्यूटन और इधर आधा 30 किलो न्यूटन। ठीक है, ये आ गया रिएक्शन फोर्स। ये हम लोग का क्या है, हम लोग का स्ट्रक्चरल और लोडिंग सिमेट्रिकल है, इसीलिए हम लोगों ने देखते ही बता दिया कि भाई यहाँ पे 30 किलो न्यूटन का लोड लगेगा और यहाँ पे 30 किलो न्यूटन का रिएक्शन फोर्स लगेगा। यहाँ पे भी देखिए 60 आया टोटल लोड, तो हम लोग उसमें क्या आधे आधे में डिस्ट्रीब्यूट कर दिए। ठीक है, अब shear force बनाने के लिए क्या चाहिए, हम लोग क्या बना रहे हैं, shear force diagram. Shear force diagram एक बेसलाइन लेंगे, ठीक है, बेस लाइन हो गया। अब क्या है sign convention. Shear force diagram बनाने के लिए क्या चाहिए, एक साइन कन्वेंशन। साइन कन्वेंशन क्या बोलता है कि sir clockwise positive, anti clockwise negative. क्या बोलता है, clockwise positive, anti clockwise negative. अब हम लोग जो है एक बार इस एंड को लेंगे और एक बार इस एंड को लेंगे, उसके बाद दोनों को मिला के सॉल्व करेंगे। देखिए कैसे, अगर इस एंड को लेते हैं, इस एंड को लेते हैं तो यहाँ पे क्या है, अपवर्ड फोर्स है, अपवर्ड फोर्स है। अपवर्ड फोर्स ये इस फिक्स को हम लोग फिक्स कर देंगे तो ये कैसे रोटेट कर रहा है, 30 अपवर्ड इस तरह से रोटेट कर रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, एंटी क्लॉकवाइज। क्या हो जाएगा, एंटी क्लॉकवाइज। एंटी क्लॉकवाइज क्या होता है, नेगेटिव। ठीक है, अब इस कोने को देखिए, इस कोने को फिक्स कीजिए और उस तरफ से रोटेट कराइए, इस कोने को फिक्स कीजिए, उस कोने से रोटेट कराइए, ये किस तरह हो रहा है, क्लॉकवाइज। किस तरह हो रहा है, क्लॉकवाइज। तो क्लॉकवाइज क्या होगा, प्लस थर्टी, क्लॉकवाइज को पॉजिटिव लेना है, प्लस थर्टी। ठीक है, उसके बाद यहाँ तक कोई लोडिंग कंडीशन है क्या, यहाँ तक कोई लोडिंग कंडीशन है क्या, मतलब यहाँ तक ये सिंपल स्ट्रेट लाइन जाएगा, यहाँ तक भी ये स्ट्रेट लाइन जाएगा। ठीक है, उसके बाद हम लोगों ने ये पढ़ रखा है, क्या पढ़ रखा है कि जब भी UDL का लोडिंग लगा हो, uniformly varying, uniformly distributed load का भी कभी भी लोडिंग कंडीशन हो UDL का, तो हम लोगों का क्या है, जब UDL लगा हो तो हम लोगों का shear force diagram लीनियर, क्या बनेगा, shear force diagram लीनियर। तो कुछ करना नहीं है, बस इसको यहाँ से जोड़ देना है। ठीक है, ये रहा आपका shear force diagram. ठीक है, ये रहा आपका shear force diagram, देख लीजिए, ये है सबका shear force diagram, negative positive. ठीक है, ये रहा आपका shear force diagram. उसके बाद क्या बनाते हैं हम लोग, bending moment diagram. ठीक है, तो bending moment diagram बनाने के लिए क्या चाहिए, हर एक पॉइंट पे, हर एक पॉइंट पे हम लोग का मोमेंट चाहिए, moment at A B C D, जितना भी पॉइंट होंगे अकॉर्डिंग टू लोड, लोडिंग के अनुसार जहां जहां भी लोड होंगे उस पॉइंट पे हम लोग का मोमेंट चाहिए। उसके बाद हम लोग bending moment diagram बना सकते हैं। तो bending moment diagram बनाने के लिए क्या करना है, moment at A, moment at B कितना होगा, चलिए ये नहीं, नहीं दिया हुआ है, मोमेंट एट सी और मोमेंट एट डी ले लेते हैं। Moment at C, moment at D क्या क्या होंगे, अगर हम लोग इन चारों वैल्यूज़ को हम लोग अगर निकाल लें तो हम लोग bending moment diagram बना सकते हैं। इन चारों के चारों values, moment at A B C D, हम लोग अगर इन चारों का मोमेंट इस पॉइंट पे निकाल लें तो हम लोग का bending moment diagram बन जाएगा। अब क्या करना है, ये तो था shear force diagram. अब क्या करना है, Bending moment at A कितना होगा, मोमेंट एट ए हो जाएगा आपका जीरो। क्यों? ये क्या है, एक Simply Supported beam है। अगर Simply Supported beam हो और वो एक हिंज है, ये एक रोलर है, दोनों के दोनों पॉइंट पे उस सपोर्ट पे, हिंज सपोर्ट और रोलर सपोर्ट पे मोमेंट जीरो होते हैं, ये हमने पढ़ रखा है, पहले से ही पढ़ रखा है। तो moment at A is equals to moment at B is equals to zero. अच्छा, मोमेंट एट सी क्या होगा? Moment at C, moment at C या तो लेफ्ट हैंड साइड से सॉल्व कीजिए फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, या फिर राइट हैंड साइड से सॉल्व कीजिए फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, ठीक है। अच्छा, मोमेंट एट सी कितना हो जाएगा? इजी के लिए सॉल्व करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, इजीली सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे, thirty into two, thirty into two, ठीक है, फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या हो जाएगा, थर्टी इंटू टू, देखिए थर्टी इंटू टू ये कितना हो जाएगा, सिक्सटी, सिक्सटी किलो न्यूटन मीटर, ठीक है। अब moment at D, moment at D भी वही हो जाएगा, thirty into two, thirty into two क्या हो जाएगा ये, thirty into two is equals to sixty. अच्छा, अब थर्टी इंटू टू क्या हो गया, सिक्सटी किलो न्यूटन मीटर। तो हमें ये नहीं पता कि मैक्सिमम मोमेंट कहाँ आएगा, हमें इतना पता है कि जब भी Bending Moment Diagram बनेगा वो क्या बनेगा, UDL का केस में क्या बनेगा, एक पैराबोलिक बनेगा, UDL के केस में क्या बनेगा, एक पैराबोलिक। तो पैराबोलिक जब भी बनेगा तो उसका एक पीक आएगा, यहाँ पे कुछ पीक आएगा, वो जो पीक कहाँ पे आएगा, कितने डिस्टेंस पे आएगा, ये जो पीक का जो वैल्यू है कितने डिस्टेंस पे आएगा, ये तो हम लोगों को पता नहीं। इनडायरेक्टली हम लोग वही कह रहे हैं कि मैक्सिमम जो Bending Moment का जो वैल्यू है वो कितना आएगा नहीं पता हम लोग, लेकिन उससे पहले ये पता है कि हम लोग का स्ट्रक्चरल लोडिंग सिमेट्रिकल है। तो ये क्या हो जाएगा, अगर सिक्स मीटर का है, अगर सिक्स मीटर का है तो हम लोगों को पता है थ्री मीटर में सबसे ज़्यादा मैक्सिमम Bending Moment अकर होगा। उसी थ्री मीटर पे, उस पॉइंट पे थ्री मीटर पे हम लोग का जो है Bending Moment का वैल्यू मैक्सिमम होगा। मतलब यहाँ से क्या होगा, थ्री मीटर इस पॉइंट पे, ये वाला पॉइंट पे, ये वाला पॉइंट पे, ये जो पॉइंट है इस पॉइंट पे हम लोग का Bending Moment का वैल्यू मैक्सिमम होगा, ठीक है। तो हम लोग क्या निकालेंगे यहाँ पे, और उसके बाद मैक्सिमम Bending Moment कहाँ पे होगा, at five metre from B, at five metre from B, या फिर फ्रॉम ए से भी क्या होगा, फाइव मीटर होगा। एट फाइव मीटर क्या हो जाएगा, इस पॉइंट पे क्या हो जाएगा, thirty into force into perpendicular distance five, three plus two five minus force, ऊपर से फोर्स कितना आ रहा है, UDL का एरिया हो जाएगा ten into three, force into perpendicular distance three by two, three by two उसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, वन फिफ्टी माइनस 45, कितना हो जाएगा? 105 किलो न्यूटन मीटर। ठीक है, अब हम लोग का सारा पॉइंट का सारा पॉइंट का मोमेंट आ गया, तो हम लोग अब Bending Moment Diagram बना सकते हैं। ठीक है, Bending Moment Diagram बनाते हैं। Moment at A, moment at B कितना है? 0 0। ठीक है, मोमेंट एट ए और मोमेंट एट बी कितना है? 0 0। उसके बाद moment at C, moment at D कितना कितना है? 60 60। कितना होगा? पॉजिटिव होगा। साइन कन्वेंशन क्या कहता है? सैगिंग पॉजिटिव, हॉगिंग नेगेटिव। ये क्या है? सैगिंग। क्या है ये? सैगिंग। Simply supported beam, ऊपर से लोड, सैगिंग होगा। क्या होगा? सैगिंग होगा। तो सैगिंग होगा तो पॉजिटिव होगा, और पॉजिटिव होगा तो मतलब यहाँ पे कहीं 60 आएगा और इस पॉइंट पे कहीं 60 आएगा। ठीक है, यहाँ पे 60, यहाँ पे 60, और जो मैक्सिमम आएगा वो जहाँ पे shear force 0 होगा वहाँ पे आएगा। जो shear force 0 कहाँ पे है? एग्जैक्टली 3 मीटर पे है। यहाँ पे, यहाँ पे कहीं मैक्सिमम आएगा, कितना आएगा? 105, और ये क्या है? 60 60। ठीक है, अब बनाते हैं क्या? Bending moment Diagram. अच्छा, यहाँ से सी, ए से सी तक कोई लोडिंग कंडीशन तो नहीं है, तो वहाँ पे क्या जाएगा? एक स्ट्रेट लाइन जाएगा। सेम यहाँ भी जाएगा, एक स्ट्रेट लाइन जाएगा। ठीक है, और यहाँ पे जो मोमेंट है वो कितना है? 60 है। इस पॉइंट पे जो मोमेंट है वो क्या है? 60 है। उसके बाद UDL लगा हो, और UDL लगा हो तो हम लोग का Bending Moment Diagram क्या बनेगा? पैराबोलिक। क्या बनेगा? पैराबोलिक। तो पैराबोलिक बनाते हैं, ये क्या बनेगा? यहाँ से यहाँ पैराबोलिक बनेगा। फ्रॉम सी टू डी क्या होगा? सी टू डी क्या होगा? पैराबोलिक। क्या बनेगा? सी टू डी क्या होगा? पैराबोलिक। ठीक है, ये वाला क्या है? 60। यहाँ पे कौन सा पॉइंट है? 60। जो पीक आएगा वो क्या आएगा? 105, 105, 0 0। ठीक है, ये रहा आपका Bending Moment Diagram, ये था आपका shear force diagram. ठीक है, ये रहा आपका shear force और Bending Moment Diagram जो कि हम लोगों ने सॉल्व किया। Thank you.